नमस्कार, आप सभी का स्वागत है Maa Ki Rasoi में। तो आज हम बनाने जा रहे हैं Budget Friendly kaju katli. तो ये kaju katli आप अपने बजट में बना करके तैयार कर सकते हैं और जब कोई खाएगा इनको तो वो बता ही नहीं पाएगा कि इनके अंदर आपने कोई और चीज़ भी मिलाई है। तो इसमें ना तो मिल्क पाउडर मिलाएंगे और ना ही इसके अंदर मूंगफली मिलाएंगे। तो चलिए रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। तो इसमें हम कौन सी चीज़ डालेंगे इसके लिए आप लोग रेसिपी को पूरा देखिएगा। तो यहाँ पर मैंने एक कटोरी काजू लिए हैं। तो काजू को मिक्सी के जार में डाल लेंगे और जितने हमने काजू लिए हैं उतनी ही हम यहाँ पर चीनी लेंगे, क्योंकि इसमें हम एक चीज़ और डालेंगे तो इसलिए हमें काजू के बराबर ही चीनी डालनी है, तभी हमारी कतली मीठी होगी। तो एक कटोरी चीनी डाल देंगे और इसका एकदम फाइन सा पाउडर बना के तैयार करेंगे। तो इसके अंदर बिल्कुल भी दाने वगैरह नहीं रहने चाहिए, पाउडर के अंदर एकदम फाइन हो जाना चाहिए। तो देखिए जो पाउडर है हमारा वो अच्छे से पिस चुका है। तो इसके बाद गैस की तरफ चलते हैं। तो यहाँ पर मैंने पैन गरम करने रखा है और पैन के अंदर करीब एक से दो चम्मच हम देसी घी डालेंगे और गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो रखेंगे। तो यकीन मानिए जो kaju katli आपकी बनेगी बिल्कुल मार्केट जैसी बन करके तैयार होगी। तो यहाँ पर हमने आधा कटोरी मैदा लिया है। तो मैदा को बिल्कुल हल्का सा भूनेंगे, कलर चेंज नहीं करेंगे, इसका कच्चापन निकालेंगे। तो आप लोग ये मत समझिएगा कि मैदा डालने से kaju katli के अंदर मैदा का टेस्ट आएगा। तो मैंने जब kaju katli बच्चों को खिलाई तो वो सारी खा गए, लेकिन वो बता नहीं पाए कि मैंने इसके अंदर कुछ मिलाया है। तो मार्केट से भी अगर हम kaju katli लाते हैं तो उसके अंदर भी वो लोग मैदा का इस्तेमाल करते हैं, उसके अंदर मैदा मिलाते हैं, प्योर काजू से नहीं बनाते। और आप घर पर ही आसानी से ये kaju katli बना सकते हैं। तो देखिए जो मैदा है वो भुन चुकी है अच्छे से। तो इसके बाद हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे, क्योंकि जो पैन है हमारा वो गर्म है। तो थोड़ा सा और चला लेंगे तो बिल्कुल भी कच्चापन नहीं रहेगा मैदा के अंदर, मैदा अच्छे से भुन जाएगी। और अभी जो हमारा चीनी और काजू वाला पाउडर था वो इसके अंदर डाल देंगे। लेकिन ये काम आप गैस बंद करके ही कीजिएगा, गैस ऑन करके मत कीजिएगा, नहीं तो नीचे से आपकी मैदा जो है वो जल जाएगी। तो काजू काफ़ी महंगे भी आते हैं और हम मार्केट से जब kaju katli ख़रीद के लाते हैं तो उसके अंदर वो लोग मिलावट भी करते हैं। तो क्यों ना हम आसानी से घर पर ही ये Budget Friendly kaju katli बना करके तैयार कर लें। तो अच्छे से मिला देंगे सारी चीज़ों को और इसके बाद इसमें आधा कटोरी पानी डालेंगे। तो इसमें आपको चाशनी भी नहीं बनानी, बहुत ही आसानी से kaju katli बन करके तैयार हो जाती है। तो आप इसको पंद्रह मिनट के अंदर ही आसानी से बना के तैयार कर सकते हैं। तो गैस की फ्लेम को ऑन कर लेंगे। तो अभी तो जो पेस्ट है हमारा वो थोड़ा गाढ़ा लग रहा है हमें, लेकिन थोड़ी देर में पतला होता जाएगा। और अभी जो दाने वगैरह आपको दिख रहे हैं बिल्कुल भी नहीं रहेंगे, एकदम हमारी सॉफ्ट स्मूथ kaju katli बन करके तैयार होगी।
तो देखिए धीरे धीरे जो पेस्ट है वो गीला होता जा रहा है, लेकिन गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो रखिएगा, तेज़ मत कीजिएगा, नहीं तो जो आपकी kaju katli है वो नीचे से लग जाएगी। और kaju katli बनाने के लिए आप किसी भारी तले की कढ़ाई का या नॉन स्टिक बर्तन का ही इस्तेमाल कीजिएगा। तो देखिए धीरे धीरे साइन भी आती जा रही है। तो जो मैदा है वो इसमें वाइंडिंग का काम करती है, तो इसमें आपको मिल्क पाउडर भी डालने की ज़रूरत नहीं है। तो देखिए धीरे धीरे पेस्ट हमारा गाढ़ा होता जा रहा है। तो इसको लगातार चलाते रहेंगे, चलाने से बिल्कुल भी छोड़ेंगे नहीं। तो अगर आप त्यौहार पे कोई मिठाई नहीं बना पाए हैं तो पंद्रह मिनट के अंदर आप ये kaju katli बना करके तैयार कर सकते हैं, और वो भी कम बजट में, क्योंकि काजू जो है काफ़ी महंगे आते हैं। तो लोग kaju katli बनाने से कतराते हैं, लेकिन वो इस तरह आसानी से kaju katli बना सकते हैं। एक कटोरी काजू से ही करीब आधा किलो kaju katli बन करके तैयार हो जाती है। तो जो मैंने काजू लिए थे वो वेट में करीब 200 ग्राम से भी थोड़े कम थे, पूरे 200 ग्राम भी नहीं थे, उतने में ही काफ़ी kaju katli बन करके तैयार हो गई। तो देखिए जो पेस्ट है वो नीचे से पैन को छोड़ने लगा है। तो अभी जो पेस्ट है बस हमारा थोड़ी देर में तैयारी होने वाला है। तो नीचे से इसमें थोड़े थोड़े आपको झाग दिखने लगेंगे और हल्का सा वाइट होने लगेगा। तो अभी थोड़ी देर इसको और पका लेते हैं। तो इसको लगातार चलाते हुए पकाएंगे, बिल्कुल भी छोड़िएगा मत, नहीं तो नीचे चिपक जाएगा जो पेस्ट है आपका। तो अभी पेस्ट हमारा नीचे से छोड़ने लग गया है तले को। तो यहीं पर हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और थोड़ी देर पैन के अंदर ही इसको चला लेंगे, क्योंकि जो पैन है हमारा वो गर्म है। तो इसमें ही ऐसे ही लगातार चलाते हुए इसको पका लेंगे, तो इससे जो पेस्ट है हमारा स्मूथ भी हो जाएगा और जल्दी ठंडा भी हो जाएगा। तो देखिए पेस्ट एकदम से हमारा गाढ़ा होने लगा है। तो अब इसको हम नीचे उतार लेंगे। नीचे उतार करके ठंडा कर लेंगे। आप चाहें तो पंखे में भी ठंडा कर सकते हैं। और अगर आपको लगे कि आपका जो पेस्ट है वो थोड़ा पतला रह गया है, अभी सेट होने लायक नहीं है, तो आप थोड़ी देर गैस पर रख करके और उसको पका सकते हैं। तो जो आपकी kaju katli आराम से सेट हो जाएगी। तो देखिए पेस्ट जो है हमारा ठंडा हो गया है और इसमें ज़्यादा बर्तन भी ख़राब नहीं होते हैं। एक ही बर्तन के अंदर kaju katli हमारी बन करके तैयार हो जाएगी। तो पेस्ट एकदम ठंडा हो चुका है। तो इसके बाद कोई भी ट्रांसपेरेंट पॉलीथीन लेंगे। आप चाहें तो बटर पेपर भी ले सकते हैं, लेकिन मुझे ना ट्रांसपेरेंट पॉलीथीन के अंदर बनाने में ज़्यादा अच्छा लगता है, क्योंकि ये अच्छे से दिख जाती है ऊपर से।
तो कितना मोटा बेलना है तो उतना हम आसानी से बेल सकते हैं। तो अभी थोड़ा आपको बिखरा लग रहा है, लेकिन जैसे जैसे आप बेलेंगे तो पेस्ट जो है एकदम चिकना हो जाएगा, बिल्कुल भी नहीं बिखरेगा। और साइड से थोड़ी सी इसकी किनारी निकाल देंगे तो इसका आप काजू रोल बना करके तैयार कर सकते हैं या दोबारा से सेट करके काट सकते हैं। तो मेरे घर में तो बच्चे ऐसे ही उठा करके खा जाते हैं, उनसे सब्र नहीं होता। जब तक मैं kaju katli काटती हूँ तब तक ये साइड के जो किनारे होते हैं उनको ही उठा करके ले जाते हैं, क्योंकि काफ़ी छोटे हैं मेरे घर में। जो बेटा है मेरा करीब दस ग्यारह साल का है, तो कोई भी चीज़ बनाती हूँ तो सबसे पहले वही आ जाता है मेरे पास कि मम्मी आप क्या बना रही हैं। तो इसको हम डायमंड शेप में काट लेंगे। तो आप चाहें तो इसके ऊपर चांदी का वर्क भी लगा सकते हैं, लेकिन मुझे चांदी का वर्क मिल नहीं रहा था, त्यौहार पर काफ़ी काम होते हैं तो मैंने फिर उसको ढूंढा भी नहीं और ऐसे ही काट लिया। तो देखिए एकदम स्मूथ kaju katli बन करके तैयार हुई है। तो इस तरह आप आसानी से घर पर kaju katli बना करके तैयार कर सकते हैं। और इसके लिए मैंने थोड़े से केसर के धागे भिगो दिए थे, तो मैं इसको आज थोड़े अलग तरीके से इसकी गार्निशिंग करूँगी। तो अगर हमें कोई चीज़ नहीं मिल रही है तो उसके बिना भी हम रेसिपियाँ बना सकते हैं। ऐसा नहीं है कि कोई चीज़ नहीं है तो उसके बिना हम रेसिपी नहीं बना पाएँ। तो बिना चांदी के वर्क के भी kaju katli अच्छी बन जाती है, बस चांदी का वर्क लगाने से देखने में थोड़ी ज़्यादा अच्छी लगती है। तो इसको हमने केसर के धागों से डेकोरेट कर दिया है। तो इसको अभी निकाल के देखिए, इस तरह से किसी भी प्लेट में रख लेंगे तो बिल्कुल मार्केट जैसी kaju katli बन करके तैयार हो जाएगी। तो रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। और आप भी ये Budget Friendly kaju katli बना करके देखिएगा। आगे फिर मिलेंगे, तब तक के लिए नमस्कार।